Hello friends, welcome to my class. Today we will talk about daily newspaper analysis of 18 September 2022. Okay, but before that, don't forget to subscribe, like and share my channel. Let's see first word. Our first word is hagiographic. इसका हिंदी में मतलब होता है संथ चरित लिखिक. मतलब किसी संथ के दबारा लिखी कई हुई कोई बुक के या गरंथ या फिर किसी संथ के लिए लिखा गया कोई गरंथ या बुक. तो इसका सिनॉनिम है जो डिलेट्री, कर्शिंग, फुल्सम और इसके जो एंटॉनिम है आर्टलेस, अर्नस्ट, जैन्यून. अब इसका जो एक्जामपल है, हैक्योग्राफिस अप्लाइज अस विदे रिच सोर्स अफ इंफर्मेशन अबाउट मिडाइवल सोशल एंड फिलोसॉफिकल एक्टिटूज. कि जो भी हैक्योग्राफिस मिडाइवल टाइम में लिखी गई है, वो हमें बहुत सारे सोशल और फिलोसॉफिकल चीजों के बारे में बताता है, मिडाइवल टाइम के. इसका जो एंटॉनिम है वो है accept जैसे डिच अवोब का मतलब है ऐसा विकार करना और accept का मतलब है सभी कार करना. Next है adopt, next है embrace और इसका एक्जामपल है he disavoward his earlier confession to the police. Okay, next word, malign, malign means होता है दुस्ट या फिर ऐसा कोई इनसान जो हमें नुकसान पहुंचा सकता है, उसको हम लोग malign करते हैं, इसके जो synonym है, वो है hateful, cruel, malevolent, vicious, और इसके जो antonyms हैं, वो है benevolent, जिससे हमें पाइदा होता हूँ, compassionate, काम करने वाला, loving, example, you don't dare to malign her in my presence, उसको नुकसान पहुंचाने का परयास मत करना, जब मैं यहां पहूं, next word है, acclimatization, acclimatization means परिस्थिती के अनुकूल, छीक है, जैसे अभी हमारे यहां पे इंडिया में चीता आए हैं, तो उनका forest में शोड़ने से पहले, यहां के environment में, यहां के atmosphere में, acclimatization किया जाएगा, कि उनको परिस्थिती के अनुकूल डाला जाएगा, फिर उनको खुले जंगल में छोड़ा जाएगा, इसका synonym है adaptation, adjustment, comfortation, और इसके जो antonyms है, वो है mal adaptation, छीक है, और इसका example है, जो we found impossible to acclimatize ourselves to the new working conditions, so next word है, blasphemous, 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 blasphemous मतलब, जो तूसरे की बुराई करता हो, या निंदा करता हो, और इसके जो synonyms है, impious, profane, secular, और इसके जो antonyms है, वो है pious, impious, impious मतलब जो निंदा करता हो, या फिर pure ना हो, antonyms, pious मतलब जो pure हो, reverent, religious, same इसके examples हैं, some people believe that new genre of songs, blasphemous, जो नए जनर के songs है, वो हमारी society के लिए blasphemous है, या फिर निंदा करता हो, next word, lacunate, lacunate means, अपर कमी, आप में कुछ लिखा, कोई essay लिखा, या फिर कोई book में कुछ, अपनी copy में कुछ लिखा, और उसमें कुछ कमी आगी, तो हम उसको lacunate कहते हैं कि आपकी writing है, यह कुछ lacunate है, ठीकल, इसके जो synonyms हैं, वो हैं, crunches, deficit, failure, positive, और इसके जो antonym है, abundance, surplus, और circuit, ओके, इसके example अगर हमनों देखे, skillful editing cannot conceal the notable lacunate within the book, कि आपने चाहे कितने भी अच्छे है, कितने भी skills editing की है, लेकिन उसमें जो book में कमिया है, खामिया है, उनको आप नहीं दूर कर सकते, benign, benign means somya यह अच्छा है, मतलो जिसका nature अच्छा हूँ, synonym, harmless, hurtles, hurtless, harmless, hurtless, innocent, और innocent, इसके जो antonym है, वो हार्ष, कि मतलो जिसका जो nature है, वो somya यह बनाइन नहों के बहुत ज़्यादा हार्ष, rough, violent, unkind, same इसके example है, benign, growth is not cancer, and is not likely to be harmful, अगर आप अच्छे तरीके से ग्रोव कर रहे हो, तो वो आपके लिए harmful नहीं है, next है discernible, discernible मतलब पर्ट्यक्षिया, अनुभवयों के या जिसको हम लोग feel कर सकते, उसको discernible कहते, इसके जो synonym है, apparent, audible, obvious, ठीक है, जैसे हम किसी जीज को देख सकते हैं, touch कर सकते हैं, जैसे table हम उसको touch कर सकते हैं, वो discernible, antonyms, ambiguous, doubtful, invisible, कि जिसके लिए हम लोग doubtful रहे हैं, या फिर आप्रत्यक्षियों चीज हो, वो इसका antonym हो जाएगा, इसका जो example है, some may have not discernible symptoms, but will still be infectious, ठीक है, कुछ लोगों में चाहे हमें वो जो symptoms हैं किसी disease के वो नहीं दिखाई दे रहें, लेकिन फिर भी वो infectious हैं, जैसे कोरोना का starting period होता था, तो उसमें वो उसमें symptoms नहीं दिखाई देते थे हमें, लेकिन फिर भी वो दूसरों को COVID से positive कर देते थे, next है, rekindle, rekindle, rekindle मतलब फिर से जलाना है, या फिर से रोशन करना, ठीक है, इसका जैसे मान लीजिए, मौबत्ती बुचगी और मैं इसको फिर पहले छोड़ दियो, उसको तबारा से start करने जा रहा हूं, तो वो rekindle हो गया, इसको जो synonym है, renew, revitalize, revive, and इसको जो antonym है, kill, and example है, they would not listen to him, and prepared to rekindle the light, so next word है, sluggish, sluggish मतलब आसी या लेजी होना, या तूस्त होना, कि जैसे हम लोग कहते हैं, कि जो synonym है, जो इसके, वो है, heavy, inactive, lethargic, slack, ठीक है, और इसके जो antonym है, वो है, active, energetic, or separated, so इसके example है, the most sluggish movement in the tractor purchases can be seen in the west, मतलब की, जो tractor purchases की, या selling की जो growth है, वो बहुत कम होगी है, next word है, nascent, nascent means, नविशाफ, या newly bought, इसके जो synonyms है, beginning, growing, fledgling, और इसके जो antonym है, जैसे nascent मतलब, newly born या नवजाफ, antonym है, time, जो मरने वाला है, withering, shrinking, जो कम होता जा रहा है, examples है, जो things are different, if nascent organisms are understood as two utilities, so next word है, sleet, sleet मतलब, वो इनसान जो शल्ड के साथ कोई काम करता हूँ, या जो शफाई के साथ कोई काम करता हूँ, मान लो कि फी चोर ने आपका पस निकाह लिए, तो वो उसकी एक हाथ की सफाई है, या फिर उसकी एक वो खला है, तो उसका वो लोग sleet है, इसके जो synonyms है आए, वो है, आथिके, आथिके, deception, thought, turning, और इसके अटाणिम है, जो वो frankness, honesty, और openness, शिसके एजाम्पल यादा, subtle, steps, and sleet, इसकी एक है, जो उसकी आजाए, तो जो अगला है, वो इसके जीज़ को माल दीजाए, पिसामने तो चीता आँगे तो पूस दो बराहाँ पिला है, वो, trepidition. इसके जो synonym है वो, fright, panic, uneasiness, worry. और इसके जो antonyum से है वो, assurance, confidence, ease. और इसके जो example, आपो direct responses to the situation reflected the fear and trepidition. So, next word is, scathing. Scathing अदर तीखा हैं बहुत सक्थ होना. इसके जो synonym है वो है, हार्श. जस मैंने का सक्थ होना या पिर तीखे ने चेका होना. इसके जोओ स सक्थ हास्ड सक्सा-स्थ, CAUSTIC. ऑन टॉब इसके जोब शचाम जंका, जडन, जनर। जएम से सक्थ जोओ से जोओस थाया वो,स तीखेती है पनाट इसके जोगरा का। okay thank you but before that don't forget to subscribe like and share